इंडियन government ने 230 ऐप्स अभी बैन करे हैं और ये अभी तक का सबसे बड़ा बैन है। इतनी सारी ऐप्स एक बार में कभी बैन नहीं करी है। पहले राउंड में government ने 100 ऐप्स बैन करी थी, जिसमें पबजी और बहुत सारी चाइनीज़ एप्लीकेशन थी। सेकंड राउंड में भी भाई काफ़ी सारी ऐसी एप्लीकेशन जैसे वीचैट थी, वी कम्युनिटी और ये सारी एप्लीकेशन जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थी और इस बार काफ़ी ज़्यादा खतरनाक एप्लीकेशन बैन करी। ये काफ़ी बड़ी बड़ी दिखने में काफ़ी सिंपल सी एप्लीकेशन थी बट एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स कर रही थी। ये एप्लीकेशन ऐसी थी जो लोगों को अपने जाल में फंसा के एक्चुअली काफ़ी सारे लोग ऐसे लोन के ट्रैप में, पैसे के झंझट में फंस जाते थे और उसकी वजह से काफ़ी सारे लोगों ने सुसाइड्स भी करे थे। और इनमें से काफ़ी सारी एप्लीकेशंस चाइनीज़ एप्लीकेशन थी। मैं आप लोगों को बताऊँगा क्यों बैन करा गया और कैसे आप लोग इन सबसे बच सकते हैं। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, लेट्स गो. तो इंडियन government की एक ऑर्गेनाइजेशन है ministry of electronics and information technology, उन्होंने 230 ऐप्स को अर्जेंट बेसिस पे बैन करा। यूनियन होम मिनिस्टर की रिकमेंडेशन से बैन हुई है और सेक्शन 69 ए जो IT law का है उसके अंडर इनको बैन करा गया है। इन एप्लीकेशंस में से 138 बेटिंग एप्लीकेशन थी जिसमें सट्टा लगाया जाता था, पैसा लगाया जाता था और आपका पैसा लेके आपको पागल बनाया जाता था। और 94 लोन वाली एप्लीकेशन थी जिनमें आपको फ्री का पैसा दिखा के आपको भाई लोन के जाल में फंसाया जाता था। ये सारी पैसे के लिए साजिश करी जाती थी और इससे मतलब काफी गरीब लोगों को टारगेट करा जाता था जिनके पास पहले से ही पैसे नहीं है और उन्हीं से पैसे लिए जाते थे। और इसीलिए मुझे काफी ज्यादा गुस्सा आता है जब ये सारी चीजें होती है। इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने अपनी पूरी रिसर्च, पूरा ऐसे जांच पड़ताल उन्होंने करी थी और 28 लोन एप्लीकेशन और 94 थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जो गलत काम कर रही थी इंडिया में उनको पकड़ा गया है। और सबसे बुरी बात मुझे ये लगती है कि इनका टारगेट हमेशा हम जैसे लोग नहीं होते जो दिल्ली, मुंबई और जो सिटीज के लोग हैं जो ये वीडियोस देख पाते हैं। इनका टारगेट ऐसे लोग होते हैं जो पहले ही बहुत कम पैसे कमाते हैं, जिनको एक्चुअल पैसे की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, उनको इस सब लोन वाले बेटिंग वाले जाल में फंसाया जाता है। और मैं एकदम सही बताऊं, मेरे को ना इससे बहुत ही ज्यादा दुख भी होता है, बट हम में से काफी सारे लोग भी इन चीजों में फंस जाते हैं। मैं एक एक करके एप्लीकेशन के भी नाम आपको बताता हूँ। इसमें काफी बड़ी बड़ी एप्लीकेशन भी हैं जैसे वन एक्स बेट, इसकी आपने ऐड देखी होंगी भाई, इस एप्लीकेशन की काफी सारे यूट्यूबर्स भी चलाते थे। लोटस 365, सट्टा किंग, सट्टा मटका result, rummy live, black jack, Texas hold'em, Betway, betting pros, Teen Patti, bingo party, spin casino. मैं बताता हूँ ये काम कैसे करते हैं। ये सारी एप्लीकेशन ऐसे आपको नाम मुंह पे नहीं देखेंगे, बट इन सबके ऐड, सबके बैनर लगे रहते थे, यूट्यूब पे भी ऐड चलते थे, काफी सारे यूट्यूबर्स, काफी सारे इन्फ्लुएंसर्स इनके ऐड करते थे और हमको भी इन सब एप्लीकेशन से मोटे पैसे के ऑफर आते थे। सब बोलते थे भाई ये लो करोड़ों रुपए, जाओ वीडियो बनाओ अपने चैनल के ऊपर, ऐश मारो। बट मैं आपको बताता हूँ ये सब लोगों को कैसे पागल बनाते हैं। इन सारी एप्लीकेशन का मकसद होता है कि एक बार आपने ऐप खोली, उसके बाद जल्दी से जल्दी आपका पैसा लगवा दें, उसके बाद आपको बस ऐड ऐसे दिखाएंगे अभी पैसा लगाओ डबल पैसा मिलेगा। बेसिकली आपको शुरू में ना ये फ्री का माल दिखा के कि देखो फ्री में लोन मिल रहा है, 0.01% पे लोन मिल रहा है, इस पे देखो बेटिंग लगाओ, इसने इतना लगाया तो 2 करोड़ रुपए जीत गया, ये देखो करोड़पति बन रहा है। आप सब लोगों को लगेगा भाई मेरा तो पैसा बन सकता है, मैं भी अमीर बन सकता हूँ। बेसिकली करते क्या थे, बेटिंग के नाम पे, लोन के नाम पे आपका थोड़ा सा पैसा रखवा लेते थे, आपको थोड़ा सा पैसा दे देते थे और उसके बदले आपको अटका लेते थे। फिर ये इंटरेस्ट और ये हिडन फीस होती थी, फिर आपको पता चलता था अच्छा दस परसेंट इसकी कॉस्ट है, बीस परसेंट इसकी कॉस्ट है, यहाँ पे इंटरेस्ट ये जीरो पॉइंट जीरो वन शुरू शुरू में दिख रहा है, बाद में दस दिन बाद जाके तीन हजार परसेंट हो जाता है। तो ऐसे ऐसे करके ये फंसा लेते थे और फिर आपका सारा पैसा धीरे धीरे करके इन एप्लीकेशंस को आपको देना पड़ जाता था। नहीं तो ये आप जैसे लोगों को फोन करके हरास करते थे, परेशान करते थे, लीगल केसेस डालने की धमकी देते थे। तो इन सबका मॉडल थोड़ा थोड़ा सेम ही होता था यार, सब आपको बस पहले फ्री की चीज दिखा के ना अटकाने की कोशिश करते थे। और इनमें से काफी सारी कंपनी हमारा मतलब मैं तो कभी बेटिंग ऐप मैं तो दूर दूर तक कभी ना प्रमोट करूं, मैं एक्चुअली चिढ़ता हूं भाई कसिनो ऐप से बेटिंग वेटिंग। मेरे हिसाब से भाई पैसा कमाना है तो मेहनत लगती है उसके लिए, कोई बेटिंग कोई गैम्बलिंग कोई आप दस रुपए का लगाओ छक्का पड़ेगा तो डबल पैसे मिल जाएंगे, इसमें प्लेयर पे लगाओ उतना पैसा लगेगा, इसमें लगाओ डबल हो जाएंगे दस दिन के अंदर, लोन ले लो इसमें खरीद लो, ये सब बेकार है भाई। आज तक मैं किसी अमीर बंदे से नहीं मिला जो पत्ते खेल के अमीर बनाओ या फिर जो बेटिंग करके अमीर बनाओ या जो भाई कसिनो में पैसा लगा के जो अमीर बन गया। कुछ लोग मौज वौज के लिए कर लेते हैं बट भाई अमीर कोई नहीं बनता है। ये सब अगर आप टाइम पास के लिए कर रहे हो, थोड़े बहुत पैसे अगर आपके पास आ गए एक्स्ट्रा तब खर्च करने के लिए, टाइम पास करने के लिए, बट अगर आप पैसे कमाने के लिए जा रहे हो या अपनी जमा पूंजी इसके ऊपर लगा रहे हो तो भाई आप अपना टाइम खराब कर रहे हो। मैं तो बोल रहा हूँ इवन टाइम पास के लिए भी आप ये सारे काम मत करो, एक्चुअल मेहनत से वो पैसा कमाया जाता है वही असली पैसा होता है। और मैं जितने लोगों को मिला हूँ जो अमीर बने उन्होंने काफी लंबे समय तक भाई अच्छी खासी मेहनत करी, उसके बाद जाके पैसा बना। बट मैं आपको बताता हूँ भाई सबसे पहले आप इनमें से किसी भी एप्लीकेशन से कैसे बच सकते हैं। सबसे पहली चीज, लेंडर आपकी पेमेंट हिस्ट्री मांगता ही नहीं। जो आपकी एप्लीकेशन है वो आपकी पेमेंट हिस्ट्री पूछती नहीं, आपसे बैंक रिकॉर्ड नहीं लेती, कुछ भी नहीं लेती, उसको फर्क ही नहीं पड़ता आप पैसे दे भी पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे। कि ये सबसे बड़ा लाल झंडी है कि भाई आपको इस एप्लीकेशन में तो बिल्कुल पैसा नहीं लगाना है। दूसरा, ये आपको एकदम ऐसा फोमो दिखाते हैं कि भाई देखो ये एकदम से अमीर हो गया, यहाँ पे बेटिंग में यहाँ पे रक्षा नीचे जा रहा है, ऊपर जा रहा है, आप इसमें क्रिप्टो में लगाओ, इसमें कॉइन में लगाओ, उसमें ये लगाओ। तो ये जब भी आपको ऊपर नीचे दिखाने लगे ना, आप समझ लो आपका करियर भी नीचे जाएगा इसमें पैसा लगा। अगर आप उसका ऐसे डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट थोड़ा ही पढ़ो, उसके अंदर ऐसे फीस वीस लगा रखी है, जो फीस एकदम छुपा छुपू के अपने डॉक्यूमेंट में छुपका रखी है, तब आपको समझ जाना चाहिए भाई एक दो अनडिस्क्लोज फी है जो सामने सामने नहीं दिख रही है, मतलब ये फ्रॉड है। दूसरा, अगर लेंडर की जो वेबसाइट है वो सिक्योर नहीं, एच टी टी पी एस लिखा होता है, अगर एच टी टी पी वाली वेबसाइट है मतलब ये फ्रॉड है, मतलब ये नकली वेबसाइट है, इसको भाई इंटरनेट भी सिक्योर नहीं बता रहा है। अगर आप क्रोम यूज करते हो तो आपको रेड रेड ऊपर दिख जाएगा, मोबाइल यूज करते हो तो आपको उसकी प्राइवेसी पॉलिसी में दिख जाएगा, रेड रेड कलर का ऐसे ऊपर आने लगता है। और एक और चीज, अगर जो ऐप है उसका कोई फिजिकल एड्रेस ही नहीं, अगर आप भाई पैसा खोने के बाद कहीं पे जा नहीं सकते उसको गाली देने, या फिर आप उनको कॉल वॉल नहीं कर सकते, जाके मिल नहीं सकते, तो भाई बहुत ही ज्यादा चांसेस हैं कि वो फ्रॉड है। क्योंकि होता क्या है कि जितने भी फ्रॉड या एप्लीकेशन होती हैं, सारी चीजें होती हैं, ये ना इंडिया में अपना बेस नहीं बनाती, क्योंकि इंडिया में अगर ये करेंगी तो इनको इंडियन government के रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा और वो पकड़ी जाएंगी। तो इसीलिए बाहर दूसरी दूसरी कंट्री में, कहीं चाइना में, कहीं इधर उधर ऐसे अलग अलग खोल लेते हैं और यहाँ से पैसा लेके वहां भेजते हैं और वहां पे वो रूल अप्लाई नहीं होते। और मैं तो बोलूंगा भाई सबसे पहले ये चेक करना चाहिए भाई आरबीआई और इंडियन government से वो वेरीफाइड है कि नहीं है, अगर नहीं है तो भाई उससे दूर ही रहो। ये जितनी भी एप्लीकेशन आपको लग रहा हो भाई इंडिया को ही क्यों टारगेट करती है, क्योंकि इनको पता है ना यार इंडिया में काफी सारे ऐसे लोग हैं जो मेहनत करके पैसा कमाते हैं, जिनको एजुकेशन नहीं है, जिनको पता नहीं है कि भाई ये पैसा कैसे लोन मिल सकते हैं, कैसी चीजें हो सकती हैं। और काफी सारे ऐसे लोग हैं जो मतलब छोटे छोटे शहरों में रहते हैं जिनको समझ नहीं आता, तो इनसे गलती से पैसे कट हो जाते हैं, इनको दिख जाते हैं एड वैड। तो भाई इसीलिए इंडिया में इतना ये टारगेट करा जाता है। और मैं आप लोगों को भी रिकमेंड करूंगा भाई ये शॉर्टकट ना, ये बेकार की चीजें। और अगर आपको मेरा चेहरा दिख जाए किसी भी स्पोर्ट या बेटिंग ऐप के साथ या कोई कसिनो या फिर ऐसा कुछ भी आपको अगर दिखे तो ये सब फेक है, सब फ्रॉड है। हमारी टीम आपके एक एक पैसे को बहुत ज़्यादा वैल्यू करती है। हम अपने चैनल पे मेंबरशिप और चैट वैट भी इसीलिए नहीं लगाते क्योंकि हम नहीं चाहते आपका एक भी रुपया ऐसी जगह लगे जहाँ पे हम आपको अच्छे से वैल्यू नहीं दे पा रहे। हम कुछ सालों साल मेहनत करके प्रोडक्ट्स बनाते हैं, वो भी हम कोशिश करते हैं कि आपको एकदम अच्छे प्राइस पे दें। मैं भी यही होप करता हूँ भाई इस वीडियो के बाद सट्टे अट्टे सारी चीज़ों से हम भी दूर रहें। और जो ये चीज़ें government ने करी और ये जो पूरा टॉपिक था, मुझे इस पर वीडियो बनाना काफ़ी ज़रूरी लगा क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप में से सभी लोग को इम्पैक्ट कर सकती हैं। और मेरे को ऐसा लगता है कि भाई ये सारी चीज़ें हम सबको पता होनी चाहिए, कैसे किन किन ऐप से बचना है, किन किन से दूर रहना है। और हाँ बस इतना ही था यार इस वीडियो के लिए। I hope आप सब लोग सेफ रहें, खुश रहें, बड़े रहें, अमीर बन जाए तेज़ी से मेहनत करके। चलो बाय बाय, टेक केयर।